Welcome to Virat IAS. Current के नेक्स्ट सेशन में आपका स्वागत है। आज हम करंट के इस अपने टारगेट टारगेट प्री 2021 के बैच में जिस टॉपिक को शुरू करेंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसका नाम है पर्यावरण यानी एनवायरनमेंट और बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता। देखो, आपने ये सुना होगा कि जो शंकर आईएएस की बुक है वो एनवायरनमेंट के लिए अच्छी बुक है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि अच्छी बुक है। लेकिन अगर आप विगत तीन चार वर्षों से पेपर्स को एनालिसिस करें तो आप पाएंगे कि पूरी बुक से दो से तीन हार्डली क्वेश्चंस आ रहे हैं, इससे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे नहीं जा रहे हैं। तो अगर आप कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के पैमाने पर, इस पैरामीटर पर इस बुक को देखें तो जितना अधिक आप इस पर कॉस्ट दे रहे हैं, इनपुट दे रहे हैं, उसके रेशो में आउटपुट नहीं आ रहा है। तो क्वेश्चन फिर आ कहाँ से रहे हैं? तो स्पेशली यूपीएससी में भी जो क्वेश्चंस हैं वो अधिकतर करंट से रिलेटेड आ रहे हैं एनवायरनमेंट सेक्शन में, और स्टेट सिविल सर्विसेज भी उसी ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं। तो आज के एनवायरनमेंट में हमने पूरे वर्ष के करंट को कवर करने का प्रयास किया है, और जिसका पहला जो इवेंट है वो टाइगर के सेंसस से है, बाघों की जनगणना से है। अभी जुलाई 2020 में विगत वर्ष जो यूनियन एनवायरनमेंटल मिनिस्ट्री और क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री है, उन्होंने एक रिपोर्ट दी है, डिटेल्ड स्टेटस रिपोर्ट, वो टाइगर के सेंसस पर है। ये 2018 की रिपोर्ट है। पहली बात तो ये आप ये वर्ष याद रखना है कि कब की रिपोर्ट आई है, 2018 की आई है। और <clears throat> जो टेक्निक इस्तेमाल की गई है टाइगर के सेंसस के लिए, monitoring system for tigers intensive production and ecological status, इसे शॉर्ट में कहते हैं एम स्ट्राइप्स, इसका इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो ग्लोबल टाइगर्स हैं, दुनिया में बाघ जितने भी हैं उनकी अधिकतर आबादी भारत में ही है। 70% से ज़्यादा टाइगर्स इंडिया में रहते हैं। पूरी दुनिया में जहाँ 3900 टाइगर्स हैं, वहीं इंडिया में उनतीस सौ सड़सठ टाइगर्स हैं। जो वेस्टर्न घाट है इंडिया का, ये वाला जो एरिया है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा बाघों की आबादी रहती है। और अगर स्टेट वाइज देखें कि बाघों की आबादी सबसे ज़्यादा है कहाँ, तो इंडिया में, इंडिया में 526 बाघों के साथ एमपी रैंक वन पर है, नंबर टू पर कर्नाटका है, नंबर तीन पर उत्तराखंड है। नेक्स्ट एक डेक्लेरेशन है। देखो डेक्लेरेशन क्या होता है? डेक्लेरेशन जब किसी मुद्दे पर दो जो विभिन्न पार्टियां हैं वो एग्री हो जाती हैं, वो सहमति बन जाती है, तो उसे डेक्लेरेशन कहते हैं। 29 जुलाई को जो टाइगर को बचाने का जो अभियान है, जो उसके प्रोटेक्शन के लिए जो अवेयरनेस है, उसके लिए हर साल एक इंटरनेशनल टाइगर्स डे मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2010 में हुई थी और रशिया के सिटी में हुई थी, जिस सिटी का नाम है सेंट पीटर्सबर्ग। और सेंट पीटर्सबर्ग में उस समय टाइगर समिट हुई थी, तो उसी समय ये सेंट पीटर्सबर्ग डिक्लेरेशन या उद्घोषणा पर साइन हुए थे। इसमें ये, ये तय किया गया था कि <clears throat> 2022 तक जितने भी टाइगर्स हैं इनकी आबादी को डबल करना है।
नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट एक इवेंट है, एक न्यूज़ है जो लोनार लेक और सुर सरोवर रैमसर लिस्ट से रिलेटेड है। पहली बात तो यह है कि बार बार आप रैमसर साइट्स के बारे में पढ़ते हैं तो कुछ जो दलदली भूमि है, जो दलदली भूमि है या जिसे आर्द्र भूमि कहते हैं, इंग्लिश में इसको वेटलैंड कहते हैं। तो वेटलैंड्स जो भूमि है, जो वेटलैंड्स हैं, उनके प्रोटेक्शन के लिए ये रैमसर कन्वेंशन हुआ था, रैमसर समझौता हुआ था। और ये जो रैमसर समझौता हुआ था ये 1971 में यूनेस्को द्वारा किया गया था, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. और ये रैमसर जो है एक जगह का नाम है, रैमसर ईरान में एक जगह है, तो ईरान में ये समझौता किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है जो वेटलैंड है उनका कंजर्वेशन करना पूरी दुनिया में। 2 फरवरी 2021 को इंडिया का जो पहला centre for conservation and management है ये बनाया गया है। इंडिया ने एक सेंटर बनाया है वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए, centre for wetland conservation and management. ये स्टैब्लिश किया गया है चेन्नई में, ये चेन्नई में इसकी स्थापना की गई है। इस समय अगर देखें कि इंडिया में कितनी रामसर साइट हैं, तो जो रामसर साइट है इंडिया में वो इस समय बयालीस हैं। और जो सबसे बड़ी लार्जेस्ट रामसर साइट है, लार्जेस्ट जो रामसर साइट है वो सुंदरबंस है। सुंदरबन जो वेस्ट बंगाल से लेकर बांग्लादेश तक जो बेल्ट फैली हुई है। अगर ये क्वेश्चन किया जाए कि सबसे ज़्यादा जो रामसर की साइट्स हैं वो किस राज्य में है, तो संख्या के दृष्टिकोण से सर्वाधिक रामसर साइट्स उत्तर प्रदेश में हैं, जिनका नंबर है आठ। देखो मैं बार बार इस बात पर फोकस कर रहा हूँ कि जो जो यूपी स्पेसिफिक जो बातें हैं आप उन पर भी ध्यान दें, स्पेशली जिन लोगों को स्टेट सिविल सर्विसेज यानी यूपी का एग्ज़ाम देना है। तो <clears throat> मैं आपसे चर्चा कर रहा था कि सर्वाधिक जो रामसर साइट्स हैं वो उत्तर प्रदेश में हैं। इसी तरह इंडिया में जो सबसे छोटा वेटलैंड है, जो सबसे छोटी रामसर साइट है, वो हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल प्रदेश में जिसका नाम है Renuka wetland, Renuka wetland, Renuka wetland Himachal में ऐसी दलदली भूमि है जो स्मॉलेस्ट वेटलैंड है। रामसर साइट जो है, जैसा कि हमने डिस्कस किया कि जी वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं। इस समय संसार में 2400 से अधिक रामसर साइट्स हैं। और अगर ये देखें कि संसार में किस देश में सर्वाधिक रामसर साइट्स हैं, तो नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से यूनाइटेड किंगडम में सर्वाधिक रामसर साइट्स हैं 175। तो यूपी में 8 हैं और यूके में 175, यानी इंडिया में यूपी में सबसे ज़्यादा हैं, वर्ल्ड में 175 हैं। और टोटल रामसर साइट्स कितनी हैं इंडिया में? 42।
तो रामसर साइट चर्चा में इसलिए हैं अभी क्योंकि अभी नवंबर 2020 में इंडिया के महाराष्ट्र में लोनार लेक को और आगरा के सुर सरोवर को रामसर कन्वेंशन के तहत नई लिस्ट में जोड़ा गया है और ये संख्या अब हो गई है इंडिया में, जैसे अभी हमने डिस्कस किया 42 हो गई है। देखो जो लोनार ये लेक है ये महाराष्ट्र में है, लोनार झील महाराष्ट्र में है और महाराष्ट्र के जिस ज़िले में है उसका नाम है बुल्ढाना। ये बुल्ढाना में एक जगह का नाम है लोनार। ये नेशनल जियो हेरिटेज मॉन्यूमेंट है लोनार लेक, ये क्रेटर भी है। और जो सुर सरोवर है जिसे रामसर साइट में शामिल किया गया है, ये सुर सरोवर झील ये आगरा दिल्ली हाईवे पर है, यानी आगरा उत्तर प्रदेश में है। भारत की बाकी जो लेक्स हैं जो रामसर साइट में शामिल हैं, ये कुछ नाम आप दे सकते हैं। उड़ीसा में चिल्का है, राजस्थान में केवला देव है, पंजाब में हरीके है, मणिपुर में लोकटक है, जे एंड के में वुलर है। रामसर कन्वेंशन क्या है ये हमने अभी पढ़ा और शॉर्ट में इसका आप ये नोट्स यहाँ देख सकते हैं और टेलीग्राम से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। देखो दिसंबर 2020 में न्यूजीलैंड गवर्नमेंट ने इस बात को फील किया कि जो क्लाइमेट चेंज और जो ग्लोबल वार्मिंग है इसके बहुत ही हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हैं, तो इनको इनको देखने के लिए, इनको कैलकुलेट करने के लिए देश में एक क्लाइमेट इमरजेंसी लगाई गई है। क्लाइमेट इमरजेंसी एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें जो क्लाइमेट चेंज से होने वाले जितने भी जितने भी नुकसान हैं उनको कम करने के लिए एक्शन लिया जाता है, कदम उठाए जाते हैं। तो इस तरह न्यूजीलैंड एक ऐसा देश बना जिसने क्लाइमेट इमरजेंसी लगाई है। काफ़ी समय पहले आपने पढ़ा होगा कि सिक्किम इंडिया का पहला ऐसा स्टेट बन गया है जहां पर पूरी तरह जैव उर्वरक इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग जहां इस्तेमाल की जा रही है। अभी लक्षद्वीप ऐसा दूसरा इंडियन इंडियन स्टेट बन गया है, यूनियन टेरिटरी है, जहां पर 100% ऑर्गेनिक फार्मिंग हो रही है। लेकिन लक्षद्वीप क्योंकि यूनियन टेरिटरी है इसीलिए ये क्वेश्चन बन जाता है कि भारत का पहला ऐसा यूनियन टेरिटरी कौन सा है जहां पर ऑर्गेनिक फार्मिंग 100% हो रही है, तो वो लक्षद्वीप है। और स्टेट क्योंकि सिक्किम है तो सिक्किम स्टेट है और यूटी लक्षद्वीप है। नेक्स्ट नेक्स्ट है जो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स ये जारी किया गया है। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स यानी जो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक है, दिसंबर 2020 में इसको जारी किया गया और इंडिया जो है लगातार टॉप टेन में है। इस साल जो सीसीपीआई में इंडिया की रैंक है वो टेंथ है, पहले नाइन्थ थी। देखो जो ये climate climate change performance index है ये बताता है कि कौन सा देश कितना ज़्यादा पॉल्यूटेड है, कितना ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस को एमिट करता है, छोड़ता है। तो चाइना जो है इसमें सबसे बड़ा एमिटर बताया गया, सबसे बड़ा उत्सर्जक बताया गया ग्रीन हाउस गैसेस का, यानी प्रदूषण फैलाने वाली गैसों का। अमेरिका को सबसे निचला स्थान दिया गया है, यानी अमेरिका भी कम नहीं है। और जो जी ट्वेंटी के दो देश हैं, यूके और इंडिया, इसमें इंडिया को हाई रैंक मिली है और बाकी कंट्रीज़ की स्थिति आप देख सकते हैं।
तो इसमें आप देखें कि ये वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड कंट्रीज़ हैं, टॉप फाइव, यानी यहाँ ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन काफ़ी अधिक होता है। जो गिद्ध है, वल्चर, ये on the verge of extinction है, यानी विलुप्त होने के कगार पर है गिद्ध, और लगातार इनकी संख्या में गिरावट दर्ज की जा रही है। 99% तक गिरावट आई है, अब गिद्ध कहीं दिखाई नहीं देते। तो ये गिद्ध की ये ये वैरायटीज़ हैं, ओरिएंटल वाइट बैक है, लॉन्ग बिल्ड है, स्लेंडर बिल्ड है। तो गिद्धों के प्रोटेक्शन के लिए, संरक्षण के लिए नवंबर 2020 में एनवायरनमेंटल मिनिस्ट्री ने देश में एक प्लान शुरू किया है जिसका नाम है वल्चर एक्शन प्लान 2020 से 25 तक। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव यह है कि जो non steroidal anti inflammatory drug है उसकी बिक्री का कंट्रोल करना। देखो, ऐसा कहा जा रहा है कि जो दुधारू पशु हैं, जो मिल्क देने वाले एनिमल्स हैं, जो फार्मर्स हैं या जो प्रोड्यूसर्स हैं मिल्क के, वो एस्टेरॉयड के इंजेक्शन्स लगाते हैं उन पशुओं को ताकि उनसे ज़्यादा से ज़्यादा उनसे दूध लिया जा सके। बाद में वो एस्टेरॉयड उनके शरीर में इतना चला जाता है, बार बार इंजेक्शन का जब पशु पर यूज़ किया जाएगा और जब वो पशु मर जाते हैं तो मरे हुए पशुओं को गिद्ध खाता है और उस वजह से गिद्धों की संख्या कम हो गई है, गिद्ध मारे गए हैं, ऐसी ऐसी स्टडीज़ बताती हैं। तो इसीलिए ये एक्शन प्लान ये बोलता है कि जो non steroidal anti inflammatory drug हैं, जो ये जो ड्रग्स इनको इस्तेमाल की जाती हैं पशुओं के दूध निकालने में, तो उसको कंट्रोल करना है। उसको कंट्रोल करने का इनडायरेक्ट इफेक्ट कहाँ पड़ेगा? वल्चर्स की मृत्यु उस पर, या वल्चर जो मर रहे हैं उस पर। नेक्स्ट है क्लीन वाटर स्ट्रेटजी। देखो, भारत में एक नया मिनिस्ट्री बनाया गया था 2019 में, जल शक्ति मिनिस्ट्री। पहले ये मिनिस्ट्री नहीं होती थी। इस समय भारत एक मिशन पर लगा हुआ है कि जितने भी गांव के और शहरी लोग हैं जहां पीने का साफ़ पानी नहीं है, उन्हें टैप वाटर यानी नल के थ्रू उन्हें वाटर उपलब्ध कराया जाए। तो जल जीवन मिशन दो तरह से चल रहे हैं, हमने ये पिछले LECTURE में भी पढ़ा था इकोनॉमी के, एक शहरी और एक ग्रामीण यानी रूरल। तो इसका टारगेट क्या है? 2024 तक देश में 19 करोड़ 4 लाख जो रूरल हाउस होल्ड्स हैं उन्हें टैप वाटर, क्लीन वाटर उन्हें पहुंचाना है। तो इसके लिए जैसा भी डिस्कस किया कि जल शक्ति मंत्रालय बनाया गया है और अभी एक साल में इंडिया ने एक रिकॉर्ड इतने करोड़ रूरल फैमिलीज़ को, तीन करोड़ चौंतीस लाख रूरल फैमिलीज़ को पाइपलाइन के थ्रू नल कनेक्शन दिए हैं। आज़ादी के बाद से 2019 तक तीन करोड़ तेईस लाख को दिए गए थे और एक साल के भीतर तीन करोड़ चौंतीस लाख को दिए गए हैं। बीस इक्कीस का जो बजट आया था उसमें तीस हज़ार चार सौ अड़तालीस करोड़ चार सौ अठहत्तर करोड़ रुपये एलोकेट किए गए थे जल शक्ति मंत्रालय को पानी की आपूर्ति के लिए, जिसमें से इक्कीस हज़ार पाँच सौ करोड़ पानी की आपूर्ति और क्लीनलीनेस के लिए थे, जल जीवन मिशन के लिए भी थे। तो ये सारा इतना बड़ा अमाउंट सरकार खर्च कर रही है ताकि potable and clean water should be made available to every rural household.
डेनमार्क दुनिया का ऐसा पहला देश बना जिसने एक एनर्जी आइलैंड बनाया है। ये एनर्जी आइलैंड जो है, इसमें क्या होगा? इसमें क्लीन एनर्जी या रिन्यूएबल एनर्जी का जनरेशन किया जाएगा विंड टरबाइन के माध्यम से। विंड टरबाइन यानी बड़े बड़े पवन चक्कियाँ लगाई जाएँगी जो हवा के फोर्स से चलेंगी और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन करेंगी। इस मैदान की विशालता का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि ये 18 फुटबॉल के मैदानों के इक्वल है ये ये एनर्जी आइलैंड जहाँ पर ये विंड टरबाइंस लगेंगे। नेक्स्ट एक सम्मेलन का डिस्कशन है वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट। 10 फरवरी 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू एक वर्चुअल इस सम्मेलन का उद्घाटन किया गया वर्चुअली, जिसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट कहा गया। इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि अगर क्लाइमेट चेंज का मुकाबला करना है तो ऐसा क्लाइमेट जस्टिस के लिए किया जा सकता है। क्लाइमेट जस्टिस से उनका कहने का तात्पर्य ये था कि कुछ देश बहुत ज़्यादा कार्बन का एमिशन कर रहे हैं तो इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए। सम्मेलन का जो थीम क्या थी, देखो थीम हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसकी थीम है, हिंदी में आप देख लें, साझा भविष्य को पुनर्परिभाषित करना, सबके लिए सुरक्षित पर्यावरण और redefining our common future, safe and secure environment for all. तो थीम को याद रखने की आवश्यकता है, कई बार थीम पूछ ली जाती है। यह सम्मेलन जो था ये the energy resource institute TERI, TERI जो देखिए न्यू दिल्ली में है टेरी का मेन ऑफिस, तो टेरी के इवेंट का ये ट्वेंटियथ इवेंट था, तो टेरी ने इसको ऑर्गेनाइज कराया। या इसकी डिटेल आप देख सकते हैं कि इसको किस नाम से जाना जाता था पहले, एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट टेरी को, इससे पहले इसे दिल्ली सस्टेनेबल डेवलपमेंट के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्लाइमेट एडेप्शन समिट है, एक और समिट है, एक और सम्मेलन है। जनवरी 2021 में ये हुआ, नीदरलैंड ने इसको होस्ट किया। ये एक वर्चुअल क्लाइमेट एडेप्शन समिट था और इंडिया की तरफ से इसमें रिप्रेजेंटेशन किया प्रधानमंत्री ने। एक बात पर आप ध्यान दें कि अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को एनालाइज करेंगे तो आप पाएंगे कि कई बार ये पूछा गया कि फला जो अभी कॉन्फ्रेंस हुई, फला जो सम्मेलन हुआ, इसमें इंडिया को किसने प्रतिनिधित्व किया, इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेशन किसने किया। तो इस, इस सेंस में इस बात को याद रखने की ज़रूरत है कि इंडिया की तरफ से कौन रिप्रेजेंटेशन कर रहा था इसमें। तो आप देखें कि क्लाइमेट एडेप्शन समिट 21 में प्राइम मिनिस्टर खुद इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे थे। और इस पूरे समिट की अध्यक्षता किसने की, इसकी चेयरमैनशिप में कौन था, नीदरलैंड्स, तो नीदरलैंड्स था। तो ये किस पर काम करेगा, ये जो समिट है ये 2021 में जो ग्लासगो में अभी इसी साल जो होने वाला जो यूनाइटेड नेशंस जो क्लाइमेट, क्लाइमेट चेंज समिट है, ये उसके आधार पर काम करेगा। कॉप 26, देखो कॉप जो है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ है जिसमें विभिन्न देश बैठते हैं और क्लाइमेट के बारे में बात करते हैं। कॉप 26 का मतलब ये है कि इससे पहले कॉप 25 हुआ है, उससे पहले ट्वेंटी फोर्थ समिट हुई है कॉप की, फिर कॉप 23 हुआ है एटसेट्रा।
भारत का टारगेट क्या है? जो रिन्यूएबल एनर्जी है, जैसे विंड एनर्जी या सोलर एनर्जी, इसमें इंडिया अपनी कैपेसिटी को 450 गीगावाट तक इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन को ले जाना चाहता है। अभी इंडिया एलईडी बल्ब के इस्तेमाल से इतने करोड़ टन CO2 को एमिट कर रहा है। इसके अलावा क्लाइमेट के एरेना में इंडिया का ये भी टारगेट है कि 2030 तक 26 मिलियन हेक्टेयर जो बैरन लैंड है, जो बंजर धरती है, भारत उसको हरा भरा करने का टारगेट बना रहा है। इसके अलावा 80 मिलियन ग्रामीण परिवारों को वाटर सप्लाई से जोड़ा जा रहा है, जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा कि जल जीवन मिशन ग्रामीण चलाया जा रहा है और जल शक्ति मंत्रालय नाम का एक नया मिनिस्ट्री 2019 में बनाया गया था उसके अंडर में। नेक्स्ट एक एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट है जिसे बनाया है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आईईए ने, जिसका नाम है इंडिया एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट 21। फेब 21 में ये रिपोर्ट जारी की गई है। किसने जारी की है? इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने। इस रिपोर्ट का नाम है इंडिया एनर्जी आउटलुक। इसमें इंडिया की पावर की कंजम्पशन, पावर का इंडिया का फ्यूचर डिमांड, इस बारे में बात की गई है और ये कहा गया है कि आने वाले 20 सालों में इंडिया की जो एनर्जी डिमांड है उसमें 25% की ग्रोथ देखने को मिलेगी और ये एनर्जी की डिमांड का सबसे बड़ा हिस्सा होगा। और 2030 तक ये अंदेशा किया गया है कि यूरोपियन यूनियन को पीछे छोड़कर भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एनर्जी का कंज्यूमर बनेगा। देखो, इस समय किसी भी देश में इकोनॉमिक डेवलपमेंट को जो नापने का पैमाना है वो ये भी, वो ये तो है ही कि उस देश का जीडीपी कितना है, उस देश की पर कैपिटा इनकम कितनी है, उस देश के, उस देश में घाटे कितने हैं बजट के। लेकिन इसके अलावा जो सबसे अच्छा जो मानदंड, जो पैरामीटर माना जा रहा है किसी देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट का, वो ये भी माना जाता है कि उस देश में एनर्जी की डिमांड कितनी है, यानी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड कितनी है और प्रति व्यक्ति एनर्जी कंजम्पशन कितना है। तो ये पैमाना है, जिस देश में पर person per capita energy consumption अधिक होगा वो देश उतना ही डेवलप्ड होगा। तो इस दृष्टिकोण से देखें तो इंडिया डेवलपिंग से तेज़ी के साथ डेवलप्ड स्टेटस की तरफ बढ़ रहा है। तो 2040 तक इस रिपोर्ट के मुताबिक जो देश का जीडीपी है वो 6 ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा और इस वजह से जो एनर्जी का कंजम्पशन है वो भी डबल हो जाएगा। चीन के बाद इंडिया दूसरा सबसे बड़ा क्रूड ऑयल का इंपोर्टर है और फिलहाल अपने एनर्जी जो ऑयल रिसोर्सेज हैं उसका 76% इंडिया इंपोर्ट करता है। जो फॉरेन जो तेल है उस पर इंडिया की डिपेंडेंसी अभी बढ़ती ही जाएगी। ये मजबूरी है क्योंकि इंडिया की रिक्वायरमेंट ऑयल की बहुत अधिक है और उसका प्रोडक्शन नहीं है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी क्या है? इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी एक ऑटोनोमस संगठन है, यानी ये बिल्कुल एक स्वतंत्र संगठन है। 30 मेंबर कंट्रीज़ हैं, 8 इसमें इसके सहयोगी एसोसिएटेड कंट्रीज़ हैं।
और ये किस पर काम करता है? एक विश्वसनीय, सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा मिले सबको, एक authentic, affordable and clean energy मिलनी चाहिए। 1974 में बना था जब ऑयल क्राइसिस आया था। इसके मेन एरियाज़ कहाँ जहाँ काम करता है? एनर्जी सिक्योरिटी में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, एनवायरमेंटल अवेयरनेस में और दुनिया भर से बातचीत करने में, एंगेजमेंट में। भारत 2017 में इससे जुड़ा था। तो इसमें देखिए इलेक्ट्रिसिटी और ऑयल दोनों एनर्जी का पार्ट हैं, दोनों की बात होती है। नेक्स्ट है क्लाइमेट एम्बिशन समिट। दिसंबर 2020 में एनवायरमेंटल क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए जो पेरिस क्लाइमेट समझौता हुआ था उसको इवेल्युएट करने के लिए, उसको रिव्यू करने के लिए कि उसमें हम कितना आगे बढ़े हैं, कितना पीछे गए हैं, ये क्लाइमेट एम्बिशन समिट आयोजित की गई। और इसकी जो अध्यक्षता की गई वो कलेक्टिवली तीन देशों ने की, एक, एक तीन ऑर्गन्स ने की, यूएनओ, यूके और फ्रांस, इन्होंने कलेक्टिवली की। जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए 2015 में जो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट था ये आया था। इस समझौते में ये कहा गया था कि जो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, दुनिया में जो गर्मी बढ़ रही है, इसको हम कम करेंगे, 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कम करेंगे। इस पर अपना कमिटमेंट सबने जताया था, लेकिन हालांकि इस पर बहुत ज़्यादा काम हो नहीं पा रहा है। देशों ने यह तय किया था कि जो कार्बन का एमिशन है उसे भी कम करना है। इंडिया ने उल्लेखनीय बात यह है कि इसमें काफ़ी अच्छा काम किया है। 2005 के कंपैरिजन में कार्बन एमिशन को इंडिया ने 21% तक कम किया है। आप देख रहे हैं कि इंडिया ने बी एस सिक्स इंजन अनिवार्य किया है अपने व्हीकल्स में। तो ये कवायद किस बात को शो कर रही है? इसी बात को कि इंडिया क्लाइमेट चेंज के, क्लाइमेट के प्रोटेक्शन को लेकर प्रतिबद्ध है। इसके अतिरिक्त इंडिया सोलर एनर्जी की कैपेसिटी बढ़ाने पर भी बहुत ज़्यादा बल दे रहा है। तो इंडिया क्लीन एनर्जी चाहता है। तो ये सारा इस बात का सूचक है क्योंकि इंडिया पेरिस समझौते का पार्ट है। नेक्स्ट न्यूज़ है, देखिए हैदराबाद एक ऐसा सिटी बन गया है वर्ल्ड का, अ, इंडिया का ऐसा पहला सिटी बना है और वर्ल्ड में भी ऐसा सिटी बना है जिसको tree city of the world कहा गया। 2020 का tree city of the world का इसको, इसको रिकग्निशन मिला, मान्यता मिली। देखो हैदराबाद ऐसा एक शहर है जिसने, जिसने, अ, जो फॉरेस्ट कवर है उसके लिए काफ़ी काम किया है। यानी जो अर्बन फॉरेस्ट कॉन्जर्वेशन है, अर्बन फॉरेस्ट प्रोटेक्शन है, यानी शहरी जो वन है, जो पेड़ है, उन्हें बचाने के लिए काफ़ी बेहतर काम किया है। इसीलिए पूरे इंडिया से हैदराबाद सिटी को ऐसा सिटी कहा गया है जिसे 2020 tree city of the world कहते हैं। 2020 tree city of the world. तो द ये एक संगठन है द आर्बर डे फाउंडेशन और यूएनओ का एक ऑर्गन है FAO, food and agricultural organisation. इन्होंने मान्यता दी है हैदराबाद को। इससे पहले तो ज़्यादातर सिटी यूएस से, ब्रिटेन, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया से ही थे।
देखिए, फ्रांस पर एक पेनल्टी लगाई गई है और ऐसा दुनिया में पहली बार हुआ है। फ्रांस पर यह कहा गया था कि फ्रांस क्लाइमेट जो एनर्जी, जो एनवायरनमेंटल जो लॉस है, जो एनवायरनमेंटल डिग्रेडेशन है, उसके बारे में सही कदम नहीं उठा रहा, तो एक सिंबॉलिक पेनल्टी लगाई गई है फ्रांस के ऊपर, प्रतीकात्मक जुर्माना, सिंबॉलिक पेनल्टी, क्योंकि फ्रांस ने ऐसा कदम नहीं उठाया जो उसने कमिटमेंट किया था, उसने नहीं उठाया। हम अभी कुछ समय पहले बात कर रहे थे वल्चर एक्शन प्लान की, कि किस तरह से गिद्धों को बचाने के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। अब गिद्धों की निगरानी के लिए, उनकी सर्विलांस के लिए एक सिस्टम शुरू किया गया जिसे रेडियो टैगिंग कहते हैं। रेडियो टैगिंग का मतलब है जो गिद्ध है उसकी गर्दन के पास एक चिप लगा दी जाती है, इलेक्ट्रॉनिक चिप, और फिर उसको वॉच किया जाता है कि वो कहाँ है, है ना, किस हालत में है। तो उसे कैसे पकड़ा जाता है गिद्ध को? एक पंद्रह स्क्वायर मीटर का एक बहुत बड़ा पिंजरा है जिसमें गिद्ध की खुराक मांस के टुकड़े डाल दिए जाते हैं। गिद्ध जब अंदर आते हैं तो उन्हें पकड़कर उनके ऊपर ये चिप लगा दी जाती है और फिर उन्हें छोड़ दिया जाता है। तो ये जो wild life institute of India है, इसके सहयोग से सेंट्रल गवर्नमेंट ने 25 वल्चर्स पर ये जी जीपीएस टैग लगाया है, टैगिंग करके छोड़ा है ताकि उनकी सुरक्षा की जा सके और उन पर रिसर्च भी की जा सके। और <clears throat> लास्ट में ये थोड़ा सा डेटा है, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इसे भी आप देख लें। जो लेपर्ड है, तेंदुआ, लेपर्ड क्या होता है? ये एक बहुत बड़ी जंगली बिल्ली होती है, वाइल्ड कैट। ये वाइल्ड कैट है जिसके ऊपर पीले रंग की फर होती है। लेपर्ड में टाइगर में फ़र्क है, लेपर्ड, टाइगर, लॉयन। तो लेपर्ड यानी तेंदुआ क्या है? येलो फर होती है और ब्लैक स्पॉट्स होते हैं। तो लेपर्ड यानी तेंदुए की संख्या सबसे ज़्यादा एमपी में है। हमने अभी पढ़ा था कि टाइगर्स भी वहीं हैं। उसके बाद कर्नाटका है, महाराष्ट्र है, यूपी में देख लें, यूपी में 316 के लगभग लेपर्ड्स हैं। तो आज के LECTURE के लिए इतना ही है। Thank you.